वेल्कम स््टुडेंट पिछले टॉपिक में हम लोग ने एक्वा कलचर के बारे में स्टडी किया रख रहा था एक्वा कल्चर मींज क्या था कल्चर इन वॉटर अधरवाइज एक्वेटिक या आपका फ्रेस वाटर हो या मैरिन वाटर हो तो एक्वा कल्चर उसमें मैंने भूभा सारा इंट्रोडट्रे पार्ट भी पताया था दॉ एक घखा फिसी कल्चर तो बहुत सारे इस पहले इसे पहले मचली पालन के दूसरा मतलब मचली पालन करेंगे और को इसके को हम कहते हैं PC कल्चर तो PC culture पाइसेज जो हमारे मचलियों को हमारा जो क्लास था वो क्या था पाइसेज या पीसेज जो भी बोलते हैं आप लोग तो वहीं PC culture यानि मचली का culture तो यह culture क्या होगा from rearing मतलब उसके breeding ground से उसकी marketing harvesting और marketing तक और economic जो उससे हमें फायदा होता वहां तक हमारे जो भी management है इस culture में तो उसी को हम क्या कहेंगे PC culture तो PC culture of fish on मतलब इस कल्चर में क्या कहेंगे फिस only is called PC culture मतलब culture of fish culture of fish only से fish का culture ही क्या करा है कहलाएगा PC culture और fish culture याद रहे कि इसे पहले वाली वीडियो में क्या होता है कि हम फिसरी जिसको बोलेंगे या फिस कल्चर बोलेंगे उसमें हम अदर एक्वेटिक जैसे प्रॉन फिसरी पर्ल का culture यह सब हम लोग study करते है तो मचली का बहुत ही सुरू से ही मचली का बहुत ही उपयोग रहा है बहुत आदी स हम लोग से भी पहले क्या हुता है मचलिया ओरिजनेट हुई है इस आर्थ पे जब हम उनके एज को देखते है तो तो फिस ओरिजनेट एप्रोक्स 450 मिलियन एगो लगभाग 450 मिलियन एगो ही क्या हो गया था वह अर्थ पे आ गए इसलिए हमारे जो धार्मी कीए है उसमें ह कि हम लोकमतासुपुरान का विर्यवरेंट हमको देखने को मिलता है और इस तरह क्या है मचली का और हमारे जो भी ही नी कट घरा किकैो से बहुँकन है अपने स्विधा की लिःते हैं वि Jose Ilpuk भी भी सुषिलोजिबख को भीरा है कि बारेमे नहीं मादुम करा लिखेंगे लि踏 लिए लिग में जिए कL How to work Yapलो को नाज साहिए को लिगर को명ुचर ूहारी टीटरी कर लिए लगभग 20% लगभग जो हमारा प्रोटीन आता है वो मचली से ही बनाया जाते है फिस्स बाइप्रोडक्ट से ही जब हम बाइप्रोडक्ट का लेक्चर पढ़ेंगे तो हम स्टडी करेंगे और यह जानी रहें के 30-40% लोग क्या है की बीवारी हो जाता चाहिए वह बच्चे है अचाहीं है तो बहुता बहुता है प्रोटीन लूक धूद में यह मिल्क में जो आपको मिला के पीते हो वह मचली से ही हमारे पर दोपने हैं तो फीस कल्चर में हम क्या करेंगे हमारा सबसे पहले ये जानना जरूर है कि हम आखिर इस कल्चर को करते क्यों है तो सबसे पहले हमारा जानना जरूर रहता है कि एम फीस कल्चर हमारा क्या है क्योंकि इस कल्चर को जब भी करेंगे तो हमारा एम से लेकर उसकी इकनॉमिक इं जिसको हमने कल्चर के लिए लिया है उसका करेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या है उसका हम स्टड़ी करेंगे आप्टर डैट ताइप्स ऑप कल्टिवेबल फीच ऑप इंडिया में कितने तरह के कल्टिवेबल फीच और हम उसको कल्चर कर सकते हैं उसकी स्टड़ी करेंगे इस करेंगे फिर वह कौन से फैक्टर है जो एफेक्ट कर सकते हैं इस कल्चर को यानि फैक्टर एफेक्टिंग फीस कल्चर जो फीस कल्चर को एफेक्ट करें उस फैक्टर के बार पर स्टडी करेंगे और उसके बार मैनेजमेंट हम करेंगे या फीस कल्चर प्रोग्राम का तो इसकी study हम दूसरे वीडियो में हमारे नेक्ट वीडियो में करेंगे management of physical क्योंकि इसकी भी बहुत साथी वीडियो बनेगे अलग अलग बनेगी जैसे breeding pond पे यानी breeding pond या breeding जो हमारे मच्छनियों का breeding ground है वो किस तरह का होना चाहिए ठीक है जैसे breeding type हमारा natural breeding होता है हम इसकी अलग से वीडियो पे study करेंगे फिर breeding pond के बाद fish seed का collection हम कहां से करेंगे management जब हम करते हैं या fish culture program करते हैं तो उसकी लिए एक हमारा program होता है breeding pond fish seed का collection कैसे करेंगे after fish seed का collection के बाद breeding के बाद hatcheries हम कैसे त्यार करेंगे मतलब hatching pit pit मतलब गर्धा hatching means जहां पर hatching होना है उस fertilized egg का after that उसका हम ट्रांसपोर्ट करते हैं fish fry hatching के बाद जो fish fry emerge हुआ है वह कैसे ट्रांसपोर्ट करेंगे हम उसको nursery pond से nursery pond से मतलब nursery pond से कहां करेंगे rearing pond जहां पर उसका लालन पालन बोशन करेंगे तो वहां पर कौन सा control कौन सा तॉसरा मेजस को ध्यान देना है इस का study करेंगे इस topic pond का study करेंगे harvesting करेंगे और marketing यह सारे वीडियो अलग-अलग क्यों कि इस बहुत सारे वीडियो में बनेंगे तो सारे वीडियो का हम अलग-अलग study करेंगे तो सबसे पहले हमारा fish culture का सबसे important क्या है कि aim of fish culture है कि एम of fish culture हमारा सबसे इंपॉर्टिंट क्या है कि इस फेस कल्चर का एम हमारा क्या होना चाहिए किसी भी चीज का किसी भी कल्चर के यही सबसे इंपॉर्टिंट तो यही होता है कि प्रोड़क्शन हमको जादा से जादा मिले तो यहां हम मचली पालियर पीसी कल्चे के वाल में स्टड़ी कर यह पाचनू योग है पाचनू योग है पलेटेबल और हाईली न्यूटिटिव फूड के रूप में है इसलिए इसका हम कल्चर कर सकते हैं तो अप्टेन घाड़ी क्यां है, फिस ऐसा है कि इसका बाइप्रोड़क्त बहुत सार है। तो कि मस्हीयों पानल आनल से भूझ सोड़ीकर है हो तो इससे मच्वियों का पानल आनल से हमारे के ऊड़ह है कि कै cabinlinर के लिए जैसे साभुन बनाया जयाता है, यह कॉल्चरल के जानते कि क्या है तो फस्ट अप ऑल क्या है दग कल्चर रेबल फीस तुर भी क्या होना चाहिए बन तू फीड ओन नियाच्चिछल नेचरल अगर पानी में आचाना क्लाइमिटिक कंडिशन की वजए से अगर अचानक से कोई sudden changes हो गया तो उसको भी वो टॉलरेट कर बाया है यानि able to tolerate a sudden changes in climatic condition and nature of water in ponds okay after that fast growing and attain a good weight and height वो fast growing होनी चाहिए और अच्छे size वाली होनी चाहिए साथे साथ able to live in pond with other fishes without any disturbance means other fishes अगर हम composite fish farming कर रहे तो other fishes के साथ भी easily survive कर पाए without any disturbance after that able to consume small quantity of food small quantity of food को भी वो क्या करे आपका easily क्या करे consume कर सके able to resist against disease after that a plodiphylic breeders and palatable and nutritive in nature मतलब वो क्या होना चाहिए ये मचली का quality क्या होना चाहिए कि वो palatable हो और nutritive हो इंडेजिनस चीक है fresh water fishes like carp major carp जो हमारे इंडेजिनस इंडेजिनस means होता है native native means आप नॉर्मली क्या कह सकते है जैसे हम लोग कहते है कि देशी प्रजाती है सौदेशी प्रजाती है अलग अलग दो भासा यूज करते तो देशी प्रजाती यानि इंडीजिनस या आप क्या कह सकते है नेटी मतब जो हमारा देशी प्रजातीOUT वे में ख़कम किस्की स्पीकी का करते हैं इसिंक्लूड़ यानि इसंडूड़ ट जो आप शícia भड़ मखली बोलते हैंRIS प्रश्मिगाला, सीनियस रीबा, लेवियो रोहिता, लेवियो गोनियस यह इंडिजनस फ्रेस्वाटर फ्रेस लाइप कार कुछ सॉल्ट वाटर फिसज जो हमारे फ्रेस वाटर में भी जीवित रह सकते हैं ऐसे की स्पीसिघ्ट करते हैं जिसमें आपके आते हैं मूलेट और चनाज और आजिने कदर देट एक्स और विन परियानी या तर्ध गलर ऑट शीन करते है क verzaine को क्या कहते है sync pore outta 20 तो ह स्पीशिटे tenoo फिट इंटो दीक इन कुछ online ना, इसे CCP को ऐसे कि आड़ चॉपर मत क्र सकते हैं क्षाइज इसमें क्या अब हो है क्रूजिन गर और टाफ है ऐसी मचलियों का हम क्या कर सकते जो इंडिया में मोस्तली हम कल्ट्र करते हैं 3 कटिभी जो हमारा कुल्टिवल स्पीशी रै वो थ्री में काद से आपका प्रेस वो जो हैं इंडिया के बारे में देखते हैं कि इंडिया में हम कौन से ज्यादा तर कल्चर करते हैं तो यह ज्यादा तर कल्चर करने वाला फिस कौन होती है major carbs क्यूं करते हैं क्यूंकि major carbs have been found to be base culture fish because this feed on both joe fight fight plankton and phyto plankton means your animals के जो small है और phyto मतलब plants के जो plankton है यानि यानि जूओ और phyto दोनों plankton को साथ ही साथ decaying weeds को and other aquatic plants and debris को easily क्या कर सकते हैं feed करते हैं यानि सब पर dependent है इस कर सकता है ऐसलिए क्या कर सकता है तो इसका इसलिए की चल्चर करते हैँ इसका इसका बर्दी चुर्चर करते है ले जाना पड़ता है तो क्या करणे लिए ट्रासपोर्टेशन के समय इसी को एजली कर सकते हैं तो यह पहुंतली जल्दी प्राइट श्रूं योग है और था फास्ट ग्रोइंग इसलिए हम क्या करते हैं major carbs का culture easily करते हैं अब हम फैक्टर एफेक्ट फिस कल से किवाई में study करते हैं बहुत सारे ऐसे external factors हैं जो PC culture को affect करते हैं तो ना एडे प्रोटिवेवल फिस culture has become purely technique and scientific because a number of environmental factors affect them PC culture तो बहुत सारे factor हैं यह factor हमारे क्या हो सकते है temperature यानि temperature up and down की वज़े से क्या होता फिस के जो culture है उसमें हो सकता है उनके spawning में को चेंजे जा जा जाए या कोई भी reason हो जाए जिससे क्या हो गया पिसी culture पे असर पर सकता है लाइट light intensity का भी PC culture क्या होता है बहुत सारे आफेक्ट परता है रहनी सीजान या रहन बारिस के पानी से स्पानी बर जाती है तो आप्टर देट वाटर वाटर का क्वालिटी क्या है फिर फ्लॉड ठीक है जब बाहरा जाती है अप्टर करेंट का कैसा है क्या अयसे मचलिया होती है जो waarत मृटर करेंट में क्या करती स्पानि ने नहीं करती है तर्विठी और नब बारिसne तो इस पर अलग से बनाएंगे तो इसमें यह सारे क्लीर करेंगे पिर बुखा सारे एक्सेस टॉक्षिक प्लॉटेंट है जो वाटर में हैं और यह क्या करता है अफेक्ट मर्करी है वह हमारा वाट्र नहीं ही आप कर अचिया तो उनसे पारते हैं पिए सबहे कर अगर प्रेश जादा है अगर लुट्र आप कम क्यों कि एक लीमिट में ही क्या होता है अच्छाय कर पाता है पर हाडनेस, water का हाडनेस और सलनेटी पर भी डिपेइंड करता है इसका पीशी कल्चर और डिसलोफ ऑक्सीजन मस्ट इंपोर्टेंटि इसलोफ उक्सीजन भी क्या होचा पीशी कल्चर को एफेक्ट करता है तो इस तरह बहुत सब्सक्राइब ऐसे एक्स्टरनल फैक्टर हैं तो उसको कैसे एक program या कैसे management करके उसके पूरे PC culture के बारे पढ़ेंगे जहां पर वहां पर breeding pond से लेकिश सील्ट, hatchery pigs, hatchery pigs का ट्रांसपोर्ट कहां तक harvesting तक हम study करेंगे तो अगर आपको कोई भी चीज पूछना हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप comments box में पूछ सकते हैं और next video तक हम next video में फिल्म मिलते हैं अपने इस अगले topic के साथ, okay thank you